हेलो दोस्तों, मैं युग एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किसी भी Metric एंड inches टाइप के बोल्ट की साइज़ को किस तरह से लिखा और रीड किया जाता है। सो, अगर आप किसी टेक्निकल ट्रेड से हैं, स्पेशली अगर आप फ्रेशर हैं, तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जब कभी भी आप बोल्ट को परचेज़ करने जाते हैं या किसी को बोल्ट की साइज़ बतानी होती है, उस वक्त ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। बोल्ट की साइजेस दो तरह की होती हैं। First one is metric thread bolt, जिनमें बोल्ट की साइज़ को एम एम में मेज़र किया जाता है, and second one is BSW, it means British standard Whitworth, या जिनको हम inches साइज़ के बोल्ट भी बोलते हैं। BSW बोल्ट की साइजेस को inches में डिफाइन किया जाता है। बोल्ट की साइज़ को स्पेसिफाई करने का एक प्रॉपर स्टैंडर्ड होता है, जिनमें बोल्ट का डायमीटर, बोल्ट की पिच एंड बोल्ट की लेंथ को एक स्टैंडर्ड फॉर्म में डिफाइन किया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे Metric साइज़ के बोल्ट की। सपोज बोल्ट की size M twenty by one point five by hundred दी गई है, तो इस कोड का एम अल्फ़ाबेट हमें ये बताता है कि ये एक Metric टाइप का बोल्ट है और इनकी सारी डायमेंशंस एम एम में दी गई हैं। Then M के साथ ही बोल्ट के डायमीटर को लिखा जाता है। सो अकॉर्डिंग टू this हमारा बोल्ट ट्वेंटी एम एम डाया का हुआ। दोस्तों, ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको बोल्ट के डायमीटर को हमेशा बोल्ट के बॉटम से मेज़र करना होता है, ना कि बोल्ट के हेड से। सो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। Then code के नेक्स्ट नंबर से बोल्ट की पिच को डिफाइन किया जाता है। बोल्ट की किसी भी दो थ्रेड के बीच की डिस्टेंस को पिच बोला जाता है। लाइक ये डिस्टेंस इस बोल्ट की पिच होगी और किसी भी दो थ्रेड के बीच बन रहे एंगल को thread angle बोला जाता है। लाइक दोनों थ्रेड के बीच में जो ये एंगल बन रहा है, इसी एंगल को बोल्ट का thread angle बोला जाता है। Metric साइज के बोल्ट का thread angle 60 डिग्री होता है, जबकि inches टाइप के बोल्ट का thread angle 55 डिग्री होता है। Because हमारा ये बोल्ट Metric टाइप का है, तो इस बोल्ट की थ्रेड एक दूसरे के साथ 60 डिग्री में बनी होंगी। Because सारे Metric बोल्ट का thread angle 60 डिग्री ही होगा। सो मेजरमेंट के दरमियान thread angle को मेंशन करने की ज़रूरत नहीं होती है। सो हमारे इस बोल्ट की पिच 1.5 mm दी हुई है। It means इस बोल्ट की सारी थ्रेड्स एक दूसरे के साथ 1.5 mm की डिस्टेंस के गैप में होंगी। बोल्ट की पिच के बाद बोल्ट की लेंथ को स्पेसिफाई किया जाता है। जैसा कि हमारे बोल्ट की साइज़ M twenty by one point five by hundred दी गई है, सो हंड्रेड एम एम इस बोल्ट की लेंथ हुई। दोस्तों, बोल्ट की लेंथ में कभी भी बोल्ट की हेड की हाइट को इंक्लूड नहीं किया जाता है। सो जब कभी भी आपको किसी बोल्ट की लेंथ को फाइंड आउट करना हो तो आप हमेशा बोल्ट के हेड की हाइट को छोड़ करके बोल्ट की सिर्फ बाकी बची हुई लेंथ को ही मेज़र करें। It means इस बोल्ट की ये वाली डिस्टेंस 100 mm है, जो कि इस बोल्ट की लेंथ हुई। एंड अगर हमें किसी बोल्ट की साइज़ को लिखना भी हो तो भी हम इसी सीक्वेंस को फॉलो करेंगे, जिसमें पहले बोल्ट का type, suppose bolt metric thread type का है तो कोड को एम से स्टार्ट करेंगे, then bolt का diameter like M sixteen, M twenty, M twenty two फिर बोल्ट की पिच एंड एंड में बोल्ट की लेंथ को लिखना होता है। अब बात करते हैं कि BSW या inches टाइप के बोल्ट की साइजेस को किस तरह से डिफाइन किया जाता है। सपोज़ हमें किसी बोल्ट की size one by four by twenty by two दी गई है, तो इस कोड में सबसे पहले बोल्ट के डायमीटर की साइज़ को डिफाइन किया जाता है। सो अकॉर्डिंग टू दिस हमारा बोल्ट का डाया क्वार्टर इंच का हुआ। बोल्ट के डायमीटर के बाद बोल्ट का TPI, it means thread per inch को मेंशन किया जाता है, बिकॉज Metric साइज़ के बोल्ट में थ्रेड को पिच से डिफाइन किया जाता है, बट inches टाइप के बोल्ट की थ्रेड्स को TPI में डिफाइन किया जाता है। TPI बोल्ट की एक इंच में बने टोटल नंबर्स ऑफ थ्रेड को बोला जाता है। लाइक इस बोल्ट की एक इंच की लेंथ में 24 थ्रेड्स बने हुए हैं, सो ये बोल्ट 24 TPI का हुआ। अकॉर्डिंग टू दिस हमारा ये बोल्ट 20 TPI का है। अगर आसान शब्दों में बोलें तो इस बोल्ट की एक इंच की लेंथ में 20 नंबर्स ऑफ थ्रेड बने हुए हैं। एंड जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि inches बोल्ट में किसी भी दो थ्रेड के बीच का एंगल 55 डिग्री होता है, बट इसको भी कोड में मेंशन करने की ज़रूरत नहीं होती है। TPI के बाद एंड में बोल्ट की लेंथ को स्पेसिफाई किया जाता है, जो कि हमारे बोल्ट में 2 इंच बताया गया है। दोस्तों, बोल्ट की पिच को मेज़र करने के लिए स्क्रू पिच गेजेस को यूज़ किए जाते हैं। Metric and British standard Whitworth, in short BSW, दोनों तरह के थ्रेड्स को मेज़र करने के लिए अलग-अलग गेजेस यूज़ किए जाते हैं, जिनकी हेल्प से आप बहुत ईजिली किसी भी बोल्ट की थ्रेड्स को मेज़र कर सकते हैं। दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया है कि बोल्ट की डायमेंशंस को किस तरह से लिखा और रीड किया जाता है। और अगर आपको ये नहीं पता है कि किसी भी बोल्ट के ग्रेड को किस तरह से फाइंड आउट किया जाता है, तो मैंने उस टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। आप उस वीडियो को भी चेक कर सकते हैं। और एंड में आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल में नए हैं तो please channel को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। Thank you for watching.